हेलो फ्रेंड्स, आप सबका कक्षा आठ विज्ञान विषय के अध्याय दो सूक्ष्म जीव मित्र एवं शत्रु के ऑब्जेक्टिव्स की इस क्लास में हार्दिक स्वागत है। हमने चैप्टर एक के जितने भी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव्स थे उनकी चर्चा कर ली थी। अगर आपने वो क्लास नहीं देखी है तो चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप उस क्लास को आराम से देख सकते हैं। इस क्लास में हम बात कर रहे हैं अध्याय दो के जितने भी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव्स है उनकी चर्चा हम कर रहे हैं। तो चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। देखें, सबसे पहला प्रश्न आपके सामने दिया गया है कि सूक्ष्म जीव क्या है। तो आप सब जानते होंगे कि सूक्ष्म जीव जीव जिन्हें हम यंत्र की सहायता से नहीं देख सकते, जीव जिन्हें हम आंखों से देख नहीं सकते, जिन्हें हम आंखों से देख सकते हैं। तो जितने भी सूक्ष्म जीव है उन सभी सूक्ष्म जीवों को हम आंखों से नहीं देख सकते हैं, यानी ये इतने छोटे हैं कि इन्हें हम साधारण आंखों से नहीं देख सकते और इसी वजह से इनको देखने के लिए माइक्रोस्कोप का उपयोग किया जाता है, यानी सूक्ष्म दूरदर्शी का उपयोग किया जाता है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न है, सूक्ष्म जीवों को कौन कौन से वर्ग में बांटा गया है? तो आप सब जानते होंगे सूक्ष्म जीवों को मुख्यतः चार वर्गों में बांटा गया है, जीवाणु, विषाणु, प्रोटोजोआ और कवक या फफूंद या शैवाल। ठीक है, तो जीवाणु और कवक, प्रोटोजोआ, शैवाल, उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी यानी सूक्ष्म जीवों को इन सभी वर्गों में बांटा गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सूक्ष्म जीव कितने प्रकार के होते हैं? अभी हमने बात की, सूक्ष्म जीव मुख्यतः चार प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? चार प्रकार के। कौन कौन से? जीवाणु, विषाणु, कवक और प्रोटोजोआ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कवक क्या है? तो अभी हमने देखा एक प्रकार के पौधे भी होते हैं कवक, बहुकोशिकीय जीव भी है, सूक्ष्म जीव है, यानी उपरोक्त सभी कवक इन सभी कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं। कवक या फफूंद एक प्रकार के पौधे भी होते हैं, ये बहुकोशिकीय जीव भी है, इसके अलावा ये सूक्ष्म जीव है, यानी ये तीनों ही श्रेणियों में मौजूद होते हैं। अगला प्रश्न आपका है, जीवाणु कौन से होते हैं? तो जो जीवाणु है, जीवाणु एक कोशिकीय जीव भी होते हैं, सूक्ष्म जीव भी होते हैं और सर्वत्र पाए जाने वाले जीव भी होते हैं। अतः तीनों ही विशेषता किसकी विशेषता है? जीवाणु की विशेषता है, यानी उपरोक्त सभी आपका सही जवाब होगा कि जीवाणु या जिसे हम बैक्टीरिया भी कहते हैं, जीवाणु को क्या कहते हैं? बैक्टीरिया भी कहते हैं। तो बैक्टीरिया एक कोशिकीय जीव है, ये सूक्ष्म जीव भी है और सर्वत्र पाए जाने वाले जीव भी होते हैं। आगे बढ़ते हैं, अतिसार और मलेरिया किस सूक्ष्म जीव द्वारा होते हैं? तो जो अतिसार और मलेरिया नामक जो बीमारी है वो होते हैं आपके प्रोटोजोआ के द्वारा। किसके द्वारा? प्रोटोजोआ के द्वारा। अब प्रोटोजोआ के द्वारा होने वाले और कौन-कौन से रोग है तो उनको याद करने की मैं आपको ट्रिक बताता हूं ताकि आपको आसानी से क्या हो जाए, याद हो जाए कि प्रोटोजोआ के द्वारा कौन-कौन से रोग होते हैं। तो इसकी ट्रिक है रिया पे काला सोना। कौन सी ट्रिक है? रिया पे काला सोना। अब देखो रिया का मतलब क्या है? रिया का मतलब है पायरिया।
मलेरिया और डायरिया। रिया का मतलब क्या है? पायरिया, मलेरिया और डायरिया। पे का मतलब क्या है? पे का मतलब है पेचिस। कौन सा रोग? पेचिस रोग। फिर काला का मतलब क्या है? काला का मतलब है काला ज्वर। कौन सा रोग? काला ज्वर। और सोना का मतलब क्या है? सोना का मतलब है सोने की बीमारी। कौन सी बीमारी? सोने की बीमारी, जिसे कौन सा रोग कहते हैं? निंद्रा रोग कहते हैं। कौन सा रोग कहते हैं? निंद्रा रोग। तो ये सारे जो रोग हैं वो किसके द्वारा फैलते हैं? तो ये सारे रोग प्रोटोजोआ के द्वारा फैलते हैं। आप ये ट्रिक अपनी कॉपी में लिख लें, इससे आपको सारे जो प्रोटोजोआ के द्वारा होने वाले रोग हैं वो आपको अच्छे से याद हो जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपका, चीनी के एल्कोहल में परिवर्तित होने के प्रक्रम को क्या कहते हैं? तो चीनी का एल्कोहल में जो परिवर्तन है वो कहलाता है किण्वन। क्या कहलाता है? किण्वन कहलाता है। अगला, कार्बनिक अपशिष्ट क्या होते हैं? तो जो कार्बनिक अपशिष्ट है वो सब्जियों के छिलके भी हो सकते हैं, जंतुओं के अवशेष भी हो सकते हैं और विष्ठा का अपघटन भी हो सकता है। यानी उपरोक्त तो सभी क्या है, ये सब कार्बनिक अपशिष्ट के नाम से ही जाने जाते हैं। आगे, मैदे के आटे में जो मैदा होता है उसके आटे में किण्वन में कौन सहायक है? उसका जब किण्वन होता है तो उसमें कौन सहायक होता है या किसके द्वारा होता है? तो वो होता है यीस्ट के द्वारा। किसके द्वारा? यीस्ट के द्वारा किण्वन की प्रक्रिया की जाती है। आगे बढ़ते हैं, फल और सब्जियों का विघटन होने से क्या बनता है? तो जब फल और सब्जियों का विघटन होता है तो उससे किसका निर्माण होता है? उससे खाद का निर्माण होता है। आप सबने देखा भी होगा कि आपके घरों में या जब आप एक गाँव में अगर बिलोंग करते हो तो गांव में जो घरों का कचरा होता है, फलों का, सब्जियों का, दूसरे पेड़ पौधों का पत्तियां, टहनियाँ, तो उन सबको खेतों में डाल दिया जाता है, क्योंकि कुछ समय के बाद जब उनका विघटन हो जाता है, वो सड़ गल जाते हैं, तो उससे फिर बाद किसका निर्माण होता है? खाद का निर्माण होता है। आगे बढ़ते हैं, नाइट्रोजन का जो संवर्धन है वो किस में होता है? तो नाइट्रोजन का जो संवर्धन है वो होता है मृदा में। किसमें होता है? मृदा में। नाइट्रोजन के संवर्धन का मतलब है नाइट्रोजन की मात्रा में वृद्धि होना, और ये किसमें होता है? मृदा में। और इसके लिए मुख्य रूप से कौन जिम्मेदार है? राइबोजियम नामक जीवाणु जिम्मेदार है। कौन? राइबोजियम का नाम क्या होता है? राइबोजियम नामक जीवाणु, जो फलीदार पौधों की जड़ों में पाया जाता है। राइबोजियम नामक जीवाणु ये पाया कहा जाता है, जो फलीदार पौधे होते हैं उनकी जड़ों में पाया जाता है और नाइट्रोजन का संवर्धन या नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने में क्या करता है? ये मदद करता है। अगला प्रश्न है आपका, चेचक के टीके की खोज किसने की थी? तो जो चेचक के टीके की जो खोज है वो सर्वप्रथम की गई थी एडवर्ड जेनर के द्वारा। किसके द्वारा? एडवर्ड जेनर के द्वारा चेचक के टीके की खोज की गई थी। ये काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार परीक्षाओं में पूछा जाता है।
अगला प्रश्न, किसने बेसिलस एंथ्रेसिस नामक जीवाणु की खोज की थी? इनमें से किस वैज्ञानिक ने बेसिलस एंथ्रेसिस नामक जीवाणु की खोज की थी? तो उन वैज्ञानिक का नाम था रॉबर्ट कोच। क्या नाम था? Robert Koch. अगला, डेंगू के वायरस का वाहक कौन है? यानी डेंगू जो रोग है वो किस वायरस की वजह से होता है या कि उस वायरस का वाहक कौन है? ठीक है, तो उस वायरस का जो वाहक है उसको ले जाने वाला जिसकी वजह से फैलता है वो वायरस, वो है आपकी मादा एडिज मच्छर। कौन है? मादा एडिज मच्छर। यह उस डेंगू के वायरस के क्या है? वाहक है, यानी उसको एक भाग एक स्थान से दूसरे स्थान तक लेके जाती है मादा एडिज मच्छर। अब आ गया वायरस शब्द, तो वायरस के द्वारा कौन कौन से रोग फैलते हैं उनको भी हम देख लेते हैं। वायरस को ही कहते हैं विषाणु। क्या कहते हैं? विषाणु। और दो वायरस या विषाणु के द्वारा कौन कौन से रोग फैलते हैं उनको हम देख लेते हैं। तो इसकी ट्रिक है रेखा हमें हीट करके पोछे, रेखा हमें हीट करके पोछे छोड़ गई, छोड़ गई। अब देखो रे का मतलब क्या है? रे का मतलब है आपका रेबीज, जो कुत्तों बिल्लियों बंदरों के काटने से फैलता है। खा का मतलब क्या है? खा का मतलब है खसरा। कौन सा रोग? खसरा रोग। ठीक है। ह का मतलब क्या है? ह का मतलब है हर्पीज। कौन सा रोग? हर्पीज। फिर मैं का मतलब क्या है? मैं का मतलब है मेनिनजाइटिस। कौन सा रोग है? मेनिनजाइटिस। ठीक। फिर ही, ही का मतलब है ही, ही का मतलब है हेपेटाइटिस। कौन सा? हेपेटाइटिस। और इसे क्या कहते हैं? इसे ही कहते हैं पीलिया। क्या कहते हैं? हेपेटाइटिस को ही कहते हैं पीलिया। फिर करके से कुछ नहीं है। पो, पो से मतलब है पोलियो से। इससे मतलब है पोलियो से। फिर ए, ए का मतलब है एड्स से। ये काफी इंपॉर्टेंट है, इनसे परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं। से से मतलब क्या है? सेचक। अभी हमने पढ़ा था सेचक के टीके की खोज किसने की थी? एडवर्ड जेनर ने। फिर छो, छो का मतलब क्या है? छो का मतलब है छोटी माता। कौन सा रोग है? छोटी माता। फिर अगला शब्द है आपका वो है ड। ड का मतलब है डेंगू जबर। कौन सा? डेंगू जबर, जो किसके कारण होता है? मादा एडिज मच्छर के द्वारा जो वायरस का वाहक वाहन किया जाता है, यानी मादा एडिज मच्छर के द्वारा फैलता है डेंगू जबर। और ई का मतलब लास्ट में क्या है? ई का मतलब है इन्फ्लुएंजा। कौन सा रोग? इन्फ्लुएंजा। तो ये सारे जो रोग हैं वो वायरस या विषाणु के द्वारा फैलते हैं। तो इन सबको आप अपनी कॉपी में नोट कर ले और अच्छे से इस ट्रिक को याद कर ले। रेखा हमें हीट करके पोचे छोड़ गई।
रे से रेबीज, ख से खसरा, ह से हर्पीज, मे से मेनिंजाइटिस, ही से हेपेटाइटिस या पीलिया, ओ से पोलियो, ए से एड्स, छे से छेसक, छो से छोटी माता, ड से डेंगू ज्वर और ई से इन्फ्लुएंजा। चलिए आगे बढ़ते हैं। पादप रोग कौन कौन से हैं, यानी इनमें से इनमें से पादप रोग कौन कौन से हैं? नींबू कैंकर, गेहूं की रस्ट, भिंडी की पित्त, तो ये सभी क्या है? पादप रोग के ही नाम हैं। अगला, गेहूं की रस्ट किस सूक्ष्म जीव से होता है? तो जो गेहूं की रस्ट है वो रोग कवक से होता है। किससे होता है? कवक या फफूंद से होता है। अगला, मलेरिया के लिए कौन सा सूक्ष्म जीव जिम्मेदार है? तो मलेरिया किसके द्वारा फैलता है? प्रोटोजोआ के द्वारा। अभी हमने देखा था रिया पे काला सोना, रिया पे काला सोना, मलेरिया, पायरिया, डायरिया, ये सब रोग किसके द्वारा होते हैं? प्रोटोजोआ के द्वारा फैलते हैं। अगला, एडवर्ड जेनर ने वैक्सीन की खोज किसके लिए की थी? तो उन्होंने वैक्सीन की खोज किसके लिए की थी? सेचक नामक रोग से की थी। और सेचक रोग किससे फैलता है? विषाणु या वायरस के द्वारा फैलता है। अगला प्रश्न है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किसकी चिकित्सा की खोज की थी? तो जो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग हैं उन्होंने पेनिसिलिन, कौन सा टीका? पेनिसिलिन नामक टीके की क्या की थी? खोज की थी। ठीक है। अगला, जब कोई रोगवाहक सूक्ष्म जीव हमारे शरीर में प्रवेश करता है तो हमारा शरीर उत्पादन करता है। तो हमारा शरीर किसका उत्पादन करता है? प्रतिरक्षी का, यानी एंटीजन का। और हमारे शरीर में जो सिपाही कोशिका होती है वो कौन सी होती है? डब्ल्यूबीसी, व्हाइट ब्लड सेल, श्वेत रुधिर कणिकाएं। इन्हें शरीर का सिपाही या जीवन का अंगरक्षक भी कहा जाता है। ये क्या करती है? विभिन्न रोगों से लड़ने में हमारे शरीर की मदद करती है। ये भी आप याद रख लें कि शरीर का सिपाही किसे कहा जाता है? तो डब्ल्यूबीसी को, श्वेत रुधिर कणिकाओं को। अगला, किण्वन की प्रक्रिया किसकी सहायता से की जाती है? तो किण्वन की जो प्रक्रिया है वो जीवाणु और खमीर या यीस्ट, इन दोनों की प्रक्रिया से की जाती है। ठीक है, जीवाणु और खमीर या यीस्ट, यानी ए और बी दोनों ऑप्शन क्या है? सही है। अगला, अमीबा क्या है? एक प्रकार का, तो अमीबा एक प्रकार का प्रोटोजोआ है। क्या है? प्रोटोजोआ है। और कैसा जीव है? एक कोशिकीय जीव है। कैसा जीव है? एक कोशिकीय जीव है। और कैसा जीव है? स्वयं पोषी। स्वयं पोषी का मतलब ये अपना भोजन स्वयं बनाता है। अगला, किस प्रकार के सूक्ष्म जीव मिट्टी की उर्वरता बढ़ाने का काम करते हैं? तो जो बैक्टीरिया होते हैं, जिन्हें हम जीवाणु भी कहते हैं, वो जीवाणु क्या करते हैं? वो मिट्टी की उर्वरता बढ़ाने का काम करते हैं। अब यहाँ पर जीवाणु शब्द आ गया है तो हम देख लेते हैं कि जीवाणु के द्वारा कौन-कौन से रोग फैलते हैं। तो उन रोगों की ट्रिक क्या है? तो उन रोगों की ट्रिक है टीकू सीढ़ी में बनी है पटाखा, टीकू सीढ़ी में बनी है पटाखा। अब देखो टी का मतलब क्या है? टी का मतलब यहाँ पर है टिटनेस। क्या है? टिटनेस। और क्या मतलब है? टीबी। कू का मतलब क्या है? कू का मतलब होता है कुष्ठ रोग। कौन सा रोग? कुष्ठ रोग, जो व्यक्तियों के शरीर पर सफेद सफेद दाग हो जाते हैं ना, धब्बे, वो। सी का मतलब क्या है? सी का मतलब है यहाँ पर सिफिलिस रोग। कौन सा रोग? सिफिलिस।
फिर डी, डी का मतलब किससे है? डी का मतलब है डिप्थीरिया रोग से। किससे? डिप्थीरिया रोग से। फिर मैं, तो मैं यहाँ पर कुछ नहीं है। फिर नी, नी से मतलब कौन सा रोग है? निमोनिया। कौन सा रोग है? निमोनिया रोग। और है से मतलब कौन सा रोग है? हैजा रोग। फिर प से मतलब कौन सा रोग है? प से यहाँ पर है प्लेग, जो कि चूहों के द्वारा फैलता है। फिर यहाँ पर टा, टा का मतलब कौन सा रोग है? टा का मतलब है टाइफाइड रोग। कौन सा रोग? टाइफाइड रोग। और का का मतलब कौन सा है? तो का का मतलब यहाँ पर है काली खांसी। कौन सा रोग है? काली खांसी। तो आपको याद रखना है ट्रिक क्या है, जीवाणु या बैक्टीरिया के द्वारा होने वाले रोगों की टीकू सीढ़ी में बनी है पटाखा। टी से मतलब टीटनेस और टीबी, कू से मतलब कुष्ठ रोग, सी से मतलब सिफिलिस, डी से मतलब डिप्थीरिया, नी से मतलब निमोनिया, है से मतलब हैजा, प से मतलब प्लेग, टा से मतलब टाइफाइड और का से मतलब काली खांसी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। संचरणीय रोग किसके द्वारा फैलते हैं? संचरणीय का कह सकते हैं, संचरणीय रोग का मतलब है कि जो एक स्थान से दूसरे स्थान तक हवा, पानी आदि के माध्यम से क्या होते हैं, संचरित होते हैं। यानी दूसरा नाम क्या है? संक्रामक रोग। क्या कह सकते हैं? संक्रामक रोग किससे फैलते हैं? तो ये हवा, पानी, भोजन, इन सभी के माध्यम से एक जीव से दूसरे जीव में फैलते हैं। अगला, सामान्य सर्दी जुकाम रोग किसके कारण होते हैं? तो सामान्य जो सर्दी जुकाम है वो होते हैं विषाणु या वायरस के द्वारा। ठीक है, अगला, मलेरिया किसके कारण होता है? तो मलेरिया होता है वो जो डेंगू का विषाणु होता है, मादा एडिज मच्छर, उसी के कारण ही कौन सा रोग होता है? मलेरिया रोग भी होता है। तो डेंगू विषाणु के कारण मलेरिया रोग भी होता है। ठीक है, डेंगू विषाणु का मतलब है कि डेंगू विषाणु नहीं है, जीवाणु है यहाँ पर, सॉरी। ठीक है, या मलेरिया किसके कारण होता है? तो जो डेंगू विषाणु ही होगा शायद तक, यहाँ पर जीवाणु छप गया है, यहाँ पर मलेरिया डेंगू विषाणु ही है। तो डेंगू विषाणु जिस रोग के कारण होता है, मादा एडिज मच्छर के कारण। किसके कारण? मादा एडिज मच्छर के कारण। तो उसी मच्छर के कारण कौन सा रोग होता है? मलेरिया रोग भी होता है। और मलेरिया रोग का जो वाहक है वो कौन है? वो एक प्रकार का प्रोटोजोआ है। कौन है? मलेरिया रोग होता किसके कारण है? तो प्रोटोजोआ के कारण। और इसका वाहक कौन है? तो इसका वाहक है वही मादा एडिज मच्छर, जिसके कारण डेंगू रोग भी होता है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही है, डेंगू विषाणु। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विषाणु के कारण रोग नहीं होता है? देखो अभी आया, कौन सा विषाणु के कारण नहीं होता है। अभी हमने ट्रिक बताई थी, रेखा हमें हिट करके पोछे छोड़ गई। तो इसमें से जो क्षय रोग है, क्षय रोग का मतलब होता है टीबी। कौन सा रोग होता है? टीबी। और टीबी किसके कारण होता है? तो टीबी होता है जीवाणु या बैक्टीरिया के कारण। किसके कारण होता है? जीवाणु या बैक्टीरिया के कारण। बाकी पोलियो हो गया, चिकन पॉक्स का मतलब छोटी माता और खसरा, ये तीनों ही जो रोग हैं वो विषाणु के कारण होते हैं। जबकि जो क्षय रोग है टीबी, वो किसके कारण होता है? वो होता है जीवाणु के कारण।
अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा रोग जीवाणु से नहीं होता है? किससे नहीं होता है? जीवाणु से। तो हमने ट्रिक पढ़ी है, टीकू सीढ़ी से बनी है पटाखा। तो इसमें से जो हेपेटाइटिस बी रोग है आपका, हेपेटाइटिस बी का मतलब है पीलिया। कौन सा रोग है? पीलिया। तो ये जो पीलिया रोग है ये किसके कारण होता है? ये विषाणु या वायरस के कारण होता है। ठीक है, बाकी जो रोग है क्षय रोग यानी टीबी, हैजा और टाइफाइड, ये तीनों ही रोग जीवाणु के कारण होते हैं। इनकी ट्रिक मैं पहले से ही बता चुका हूँ, टीकू सीडी में बनी है पटाखा। आप वो ट्रिक अच्छे से लिख कर याद कर ले, वो काफी इंपॉर्टेंट है और कई सारे प्रश्नों में आपके काम आएगी। अगला, यीस्ट किसके उत्पादन में प्रयोग में लिया जाता है? तो यीस्ट है वो किण्वन प्रक्रिया के जरिए शराब बनाने के उपयोग में लिया जाता है। अगला, प्रोटोजोआ पैदा करने वाले मलेरिया का वाहक कौन है? तो वो है आपका मादा एनाफिलीज मच्छर। कौन सा? मादा एडिज मच्छर या मादा एनाफिलीज मच्छर, जिसके कारण मलेरिया रोग होता है। अगला, संचरण या संक्रामक रोगों का सबसे आम वाहक कौन है? तो सबसे जो आम वाहक है जिसके माध्यम से संचरण या संक्रामक रोग फैलते हैं वो है आपकी घरेलू मक्खी। कौन है? घरेलू मक्खी। अगला, चीनी के अल्कोहल में बदलने की प्रक्रिया किस नाम से जानी जाती है? तो उसे कहा जाता है किण्वन। किण्वन किसके द्वारा किया जाता है? यीस्ट या खमीर के द्वारा किया जाता है। यीस्ट को क्या कहा जाता है? खमीर कहा जाता है। अगला, दूध को दही में परिवर्तित करने वाला सूक्ष्म जीव कौन है? तो वो जीव है लैक्टोबैसिलस नामक जीवाणु। कौन सा है? लैक्टोबैसिलस नामक जीवाणु, जो दूध को दही में परिवर्तित करने का काम करता है। अगला, डेंगू परजीवी का वाहक कौन है? तो जो डेंगू परजीवी का वाहक है वो है मादा एडिज मच्छर। अगला, निम्न में से किस पौधे के पत्तों के रस का उपयोग मलेरिया और डेंगू के उपचार में किया जाता है? तो वो पौधा है गिलोय। गिलोय के जो पौधे के पत्ते हैं उनका उपयोग मलेरिया और डेंगू के उपचार में किया जाता है। अगला प्रश्न है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने 1928 में किस पहले प्रतिजैविक की खोज की थी? तो उन्होंने सबसे पहले 1928 में पेनिसिलिन नामक प्रतिजैविक की खोज की थी। सबसे पहले कौन सा प्रतिजैविक खोजा गया था? तो उसका नाम है पेनिसिलिन। अगला, पैकेटों और थैलियों में आने वाले दूध को खराब होने से बचाने के लिए उसका क्या किया जाता है? तो उसका किया जाता है पाश्चरीकरण। क्या कहा जाता है? पाश्चरीकरण किया जाता है। अगला, किस सूक्ष्म जीव में सजीव और निर्जीव दोनों के गुण पाए जाते हैं? तो वो कौन सा है? विषाणु, जिसमें सजीव और निर्जीव दोनों के गुण पाए जाते हैं। अगला, कवक क्या है? एक प्रकार का पौधा है, बहुकोशिकीय है और सूक्ष्म जीव है, यानी उपरोक्त सभी विशेषता किसकी है? कवक की है। अगला, गाय में खुर पका और मुंह पका रोग होता है, किसके द्वारा होता है? तो वायरस के द्वारा ये रोग फैलते हैं। ठीक है, तो हमने जीवाणु, विषाणु और प्रोटोजोआ के द्वारा होने वाले रोग की ट्रिक जान ली। अब एक ट्रिक बच रही है, वो है कि कवक या फफूंद या फंगस के द्वारा कौन-कौन से रोग फैलते हैं। कवक, फंगस या फफूंद, इसके द्वारा कौन-कौन से रोग फैलते हैं उनकी ट्रिक भी देख लेते हैं। तो उसकी ट्रिक है कवक जैसा।
कवक जैसा गंजा दामाद खाए फ्रूट, गंजा दामाद खाए फ्रूट। तो कवक का मतलब कवक के द्वारा होने वाले रोग, गंजा का मतलब है गंजापन, बालों का उड़ना, वो किसके द्वारा होता है? कवक या फंगस या फफूंद के कारण होता है। दामाद से आपको क्या याद रखना है? दमा और दाद, ठीक है। फिर खा, खा से क्या याद रखना है? खाज और खुजली, क्या याद रखना है? खाज और खुजली। फिर ए, ए से क्या याद रखना है? ए से याद रखना है एथलीट फुट। किसी व्यक्ति के पाँव आपने देखे हो ना, बहुत ज्यादा बड़े हो जाते हैं, सूज के, हाथी की तरह हो जाते हैं, बड़े बड़े सूज सूज के, उन पर सूजन आ जाती है, तो वो कौन सा रोग होता है? एथलीट फुट, फ्रूट नहीं, एथलीट फुट। तो ये कवक या फफूंद के द्वारा होने वाले रोग है, गंजापन, दमा, दाद, खाज, खुजली और एथलीट फुट। तो उम्मीद करता हूँ आज की क्लास आपको पसंद आई होगी। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। अगर आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आ रही है तो कृपया करके लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।